नमस्कार, Hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों जेआरएफ hindi 2021 की तैयारियों के अंतर्गत हम इकाई दो पढ़ रहे हैं और इसमें हमने भक्तिकाल के बाद रीतिकाल शुरू कर दिया है। रीतिकाल के हमने दो लेक्चर कर लिए हैं। अगर अभी तक आपने वो वाले लेक्चर नहीं देखे हैं तो इकाई दो के नाम से जो हमारी प्लेलिस्ट बनी है उसे आप देख सकते हैं। वहाँ पर हमने रीतिकाल की जो प्रवृत्तियाँ हैं या रीतिकाल की जो पृष्ठभूमि है फर्स्ट पार्ट में रखा था और सेकंड पार्ट में हमने रीतिकाल नामकरण और इसका जो विभाजन है कि किन किन भागों में इसको बांटा गया है, अलग अलग विद्वानों ने अलग अलग तरीके से बांटा है, वो आप हमारे प्रीवियस जो वीडियोस हो गए हैं दो पार्ट उसमें देख सकते हैं। आज हम इसका थर्ड पार्ट लेकर आए हैं। देखिए इसमें हम पढ़ेंगे मेनली आपका रीतिकाल के बारे में और यहाँ पर काव्यांग जो निरूपक कवि हैं उनके बारे में और प्रमुख जो रीतिबद्ध कवि हैं, क्योंकि रीतिकाल को तीन कालों में बांटा गया है। तो इसका जो तीसरा काल है देखिए ये है रीतिबद्ध, उसके बारे में हम जानेंगे और उसके अंतर्गत आपके जो काव्यांग निरूपक आते हैं, जैसे आप पढ़ते हैं कि जैसे आपका सर्वांग निरूपक हो गया, रस निरूपक, अलंकार, छंद वाले, तो इस तरीके की जो भी रचनाएं हैं कई बार आपने देखा होगा कि ugc net की परीक्षा में ये पूछी जाती हैं। तो आज का हमारा टॉपिक पूरा का पूरा इसके ऊपर ही रहेगा। तो चलिए बिना देर किए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। सबसे पहले यहाँ पर हम देख लेते हैं रीतिबद्ध काव्य। तो देखिए रीतिबद्ध काव्य से हम क्या समझते हैं। रीतिबद्ध का मतलब मैंने पहले भी आपको बता दिया था कि इस तरीके की रचनाएं जहाँ पर जो संस्कृत में जो पहले रची गई थी रचनाएं उनका एक तरीके से अनुकरण किया गया हो, है ना। संस्कृत ग्रंथों का अनुकरण जिन रचनाओं में हुआ उन्हीं ग्रंथों को क्या माना जाता है, आपका रीतिबद्ध काव्य के अंतर्गत उनको माना जाता है। इसमें हम विस्तार से जानेंगे कि कौन-कौन से रीतिबद्ध कवि हैं, कौन-कौन से और चीज़ें हैं। सबसे पहले जान लेते हैं थोड़ा सा रीतिबद्ध के बारे में। तो देखिए यहाँ पर लिखा गया है, संस्कृत अलंकार शास्त्र अथवा काव्य शास्त्र की निश्चित परंपराओं में आबद्ध होकर हिंदी में काव्य रचना करने वाले कवियों की कवियों को रीतिबद्ध श्रेणी में स्थान दिया गया है। तो देखिए यहाँ पर सिंपल ये किस बात की बात कर रहे हैं कि संस्कृत जो अलंकार शास्त्र है या फिर काव्य शास्त्र की जो परंपराएं हैं उनमें रहकर हिंदी में जो काव्य रचना की करने वाले जो कवि हुए हैं उन्हीं को क्या कहा गया है, रीतिबद्ध कवि कहा गया है। और ये सबसे पहली बात तो ये है कि ये चीज़ किसने मानी थी। देखिए सबसे पहले माना जाता है कि हिंदी में जो है ये इस परंपरा का प्रवर्तन करने का श्रेय किसको दिया जाता है, ये केशवदास जी को दिया जाता है। हालांकि कुछ एक साहित्यकार जो है केशवदास को रीतिकालीन कवियों में नहीं रखते हैं, लेकिन फिर भी एक तरीके से कहीं ना कहीं हमने पीछे वाले लेक्चर में भी पढ़ा था कि जो केशवदास हैं वो क्या हैं, रीतिकालीन कवियों के अंतर्गत माने जाते हैं और प्रमुख या पहला कवि भी उनको कुछ एक विद्वान मानते हैं। ये हमने पीछे वाले लेक्चर में discuss कर लिया था, जहां पर हमने देखा कि जो आपके डॉक्टर नगेंद्र हैं वो भी किसको मानते हैं, वो केशवदास को ही मानते हैं। क्यों? क्योंकि उनका जो व्यक्तित्व है रचनाकार का वो क्या है, वो पूरा का पूरा रीतिकालीन है। तो इसके आधार पर हम कह सकते हैं कि जो भी देखिए संस्कृत अलंकार शास्त्र अथवा काव्यशास्त्र की परंपरा से आगे चली आ रही है उसी को देखिए एक चीज़ आपने देखी होगी इसमें और भी पूछी जाती है कि जो संस्कृत काव्यशास्त्रीय में जो ग्रंथ रीति काव्य के मूल स्रोत हैं और इसी काव्यधारा को लक्षण ग्रंथ परंपरा कहते हैं कि जो जो परंपरा चली है इस परंपरा को ही क्या कहा जाता है, लक्षण ग्रंथ परंपरा। लक्षण ग्रंथ मतलब संस्कृत के जो काव्य पहले रचे गए थे उनके ही लक्षण कुछ आगे हमें हिंदी की काव्यकृतियों में देखने को मिले, रीतिकालीन काव्यकृतियों में उनको क्या नाम दिया गया, लक्षण ग्रंथ दिया गया। तो हालांकि लक्षण ग्रंथ के बारे में थोड़ी सी चीज़ आपको पीछे वाले लेक्चर में भी बता दी थी। आगे देखिए, इस काव्यधारा के कवियों ने राजाओं व सामंतों को शास्त्रीय ज्ञान देने के लिए लक्षण ग्रंथों की रचना की। तो ये लक्षण ग्रंथों की रचना उन्होंने की थी राजाओं और सामंत को शास्त्रीय ज्ञान देने के लिए, ठीक है। तो ये चीज़ भी इसमें क्या है, महत्वपूर्ण है। आगे ये कहते हैं कि देखिए, रीतिबद्ध कवियों ने काव्यशास्त्र को जनभाषा द्वारा जन सामान्य तक पहुंचाने का महत्वपूर्ण कार्य किया है। तो देखिए, काव्यशास्त्र को इन्होंने क्या किया कि जन सामान्य तक पहुंचाने का प्रयास रीतिकालीन कवियों ने ही सबसे पहले किया हुआ है। यह ये क्या है, इनकी महत्वपूर्ण एक उपलब्धि मान सकते हैं हम कि इन्होंने क्या किया कि जो काव्यशास्त्र था उसको जनसाधारण तक पहुंचाया है। तो ये तो हो गया रीतिबद्ध काव्य कि क्या है रीतिबद्ध काव्य, कैसे इसका आविर्भाव हुआ और किसने इसको सबसे पहले प्रयोग में लाया। चलिए अब हम देख लेते हैं इसके बाद आग, आगे देखिए, जो रीतिबद्ध कवियों को अलग-अलग तरीके से विभाजित किया गया है। तो देखिए इनका विभाजन किन तरीकों से किया गया है। यहाँ पर जैसे हमने डॉक्टर नगेंद्र के अनुसार हमने पढ़ा था कि उन्होंने चार भागों में बांटा है जो आपके रीतिबद्ध कवि हैं, तो वही हमने यहाँ पर रख दिए हैं। देखिए, सर्वांग निरूपक, रस निरूपक, अलंकार निरूपक और छंद निरूपक। तो आपने देखा होगा कई बार ये परीक्षा में पूछा जाता है इस तरीके से कि कौन सा इसमें अलंकार निरूपक या छंद निरूपक कवि है या कौन सी कृति है। तो यहाँ पर हमने मेनली सिर्फ ये कवि रखे हैं। इसके बाद हम जानेंगे कि जो रचनाएं हैं इनमें से जो प्रमुख प्रमुख हैं वो मैं आपके बीच में रखूंगा। तो देखिए, सर्वांग निरूपक में जो सबसे महत्वपूर्ण है चिंतामणि, कुलपति मिश्र और उसके बाद सोमनाथ के बारे में कभी बार पूछ लिया जाता है, रस पीयूष निधि की जो रचना है। उसके बाद भिखारी दास है देखिए, और देव है, गवाल है और प्रताप शाही है। तो कुल मिला के यूं कहें कि जितने भी सर्वांग निरूपक का मतलब क्या है, जिन्होंने काव्य के सब अंगों को प्रतिपादित किया हो अपनी रचनाओं में, उन्हें कहा जाता है सर्वांग निरूपक कवि। लेकिन जिन्होंने मेनली एक चीज को फोकस किया हो, जैसे यहां पर रस को फोकस किया है, ठीक है, तो उसको रस निरूपक कहेंगे। या फिर इन तीनों को क्या कहते हैं, देखिए जो आपका रस निरूपक है, अलंकार निरूपक है या छंद निरूपक, इनको विशिष्टांग निरूपक भी कहा जाता है। विशिष्टांग का मतलब किसी एक विशिष्ट अंग को उसमें निरूपित किया गया हो किसी रचना में, उसको या उस रचनाकार को क्या कहा जाता है, छंद निरूपक कवि या छंद निरूपक काव्य कृति। तो ये चीज़ें हैं, ये समझना बहुत ज़रूरी है। तो देखिए जो चिंतामणि, कुलपति मिश्र, सोमनाथ, भिखारीदास, आपके रसिक गोविंद देव वगैरह वगैरह हुए हैं, इन सब ने लगभग काव्य के सभी अंगों को प्रतिपादित किया है अपनी रचनाओं में, तो इसलिए इनको हम रखेंगे सर्वांग निरूपक कवियों में। तो आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, अगर आपने स्क्रीनशॉट नहीं लेना है तो आप हमसे इसका पीडीएफ भी ले सकते हैं। आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़ना है, वहाँ पर हम जो भी अभी पढ़ाया जा रहा है इसको एक बार फिर से क्विज के ज़रिए हम इसको रिवाइज करते हैं। तो आप चाहें तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ भी जुड़ सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक दे दिया जाएगा। आगे है देखिए जो रस निरूपक कवि है, इनमें से जो प्रमुख हैं देखिए इसमें रसलीन है। यहाँ पर भी आप देख रहे होंगे कि रसलीन हो सकता है इस तरीके से ये दूसरी जगह भी आ जाएं कवि, क्यों? क्योंकि इन्होंने अलग अलग कृतियाँ लिखी हुई हैं। फिर है देखिए पद्माकर, और उसके बाद आपके यहाँ पर याकूब खां, इनसे कई बार प्रश्न पूछा जाता है। और सबसे महत्वपूर्ण यहाँ पर बेनी सॉरी आपके मतीराम जी हैं। हालांकि बेनी प्रवीण से भी कई बार पूछा जाता है, तो ये भी बहुत महत्वपूर्ण है। मेनली यहाँ से आपने कितने याद रखने हैं, चार, रसलीन, पद्माकर, याकूब खां और मतीराम। इनकी रचनाओं के बारे में प्रीवियस में कई बार पूछा गया है और लगातार ये रिपीट ही होते रहते हैं, तो इनको आपने ज़रूर देखना है। उसके बाद जो आपके अलंकार निरूपक आते हैं देखिए उसमें भूषण का नाम सबसे पहले है, फिर मतीराम है और जसवंत सिंह, इनकी एक ही रचना जो महत्वपूर्ण है भाषा भूषण, उसको आप याद रख लीजिएगा। नेक्स्ट देखिए इनमें से दुल्ह, कवि कुलकंठाभरण और पद्माकर, पद्माकर की बहुत सारी कृतियां हैं, आगे हम विस्तार से उनके बारे में पढ़ेंगे। तो मेनली पांच आपने अलंकार निरूपक कवियों में याद रखने हैं मुख्यतः, है ना। तो अन्य जो हैं वो गौण हैं, कई बार इनको नाम पूछ लिए जाते हैं, ये भी हमें पता होना बहुत ज़रूरी है। फिर अगर हम बात करें छंद निरूपक कवियों की देखिए तो इसमें भी भूषण का नाम आता है और भूषण के बाद मतीराम। तो देखिए ये छंद निरूपक भी और अलंकार निरूपक भी माने जाते हैं, ठीक है। तो मतीराम यहाँ भी देखेंगे आप कि मतीराम आपका रस निरूपक के अंतर्गत भी रखा गया है इनको, ठीक है। उसके बाद देखिए फिर आपका यहाँ से लगभग ये दो कवि ही जो छंद निरूपक हैं बहुत महत्वपूर्ण माने जा सकते हैं। बाकी पूरे के पूरे मैंने आपके सामने रख दिए हैं। अगर आप विस्तार से चाहते हैं कि इसके अलावा भी बहुत सारे कवि ऐसे हैं जो आपके रस निरूपक, अलंकार निरूपक, छंद निरूपक या सर्वांग निरूपक कवियों में आते हैं, तो आप गोविंद पांडे एंड सरस्वती पांडे वाली जो पुस्तक है उसमें ये सारी चीज़ें अच्छे से देख सकते हैं, वहाँ पर ज़्यादा विस्तार से दिए हैं। मेनली यहाँ पर मैंने फोकस किया आपको कि जो जो महत्वपूर्ण हैं या जिनके बारे में आज तक यूजीसी या अन्य परीक्षा में कुछ एक प्रश्न पूछे गए हैं, तो ये चीज़ें हैं। अब हम जान लेते हैं इनकी जो प्रमुख रचनाएं हैं या काव्य कृतियां हैं किसके आधार पर, काव्यांग विवेचन के आधार पर रचनाओं का जो वर्गीकरण किया गया है। तो देखिए काव्यांग विवेचन के आधार पर जो रचनाओं का वर्गीकरण है तो ये भी ये चार अभी हमने पहले पढ़े इनके चार प्रकार है ना, सर्वांग, अलंकार, रस और छंद। अब हम इसमें देखेंगे आपका जो सबसे पहले रस निरूपक ग्रंथ कौन कौन से हैं। तो देखिए पहले जो कवि हैं वो है तोष, तो उनका जो रस निरूपक ग्रंथ है सुधानिधि, मतीराम का रसराज है, देव का भावविलास, भवानी विलास। तो देव के तीन हैं इसमें, देखिए भावविलास, भवानी और रसविलास। तो देखिए रस से कई बार पता चल जाता है कि ये रस निरूपक जो ग्रंथ है। ठीक है, भिखारी दास का जो देखिए इसमें कौन से हैं, इसका इनका एक ग्रंथ है रस सारांश और दूसरा है श्रृंगार निर्णय। तो ये जो श्रृंगार निर्णय है ये बहुत ही महत्वपूर्ण रचना है इनकी, इनके बारे में पूछा जाता है। आगे हम विस्तार से पढ़ेंगे जो भी भिखारी दास की रचनाएं हैं, इन्होंने कब रचनाएं रची थी और क्या इनकी रचना का मुख्य विषय है। तो यहाँ पर मेनली इन्होंने रस को इसमें प्रतिपादित किया है, तो ये रस निरूपण देखने को मिलता है हमें श्रृंगार निर्णय और रस सारांश में। आगे है देखिए रसलीन, तो रसलीन का पूरा नाम सैयद गुलाम नबी है ना, तो ये भी हमें पता होना चाहिए। आगे हम इसके बारे में भी पढ़ेंगे। रस प्रबोध इनकी प्रमुख रचना है और पद्माकर की जो रस निरूपक रचना है देखिए वह है जगत विनोद, याकूब खां का रसभूषण और मंडन का रस रत्नावली इत्यादि। तो ये तो हो गया आपके रस निरूपक मुख्य ग्रंथ। तो मुझे जहाँ तक मेरी जानकारी के अनुसार है यही महत्वपूर्ण है और इनको अगर आप अच्छे तरीके से याद करके जाएंगे तो निरूपक या काव्यांग, काव्यांग निरूपण से लेकर के कहीं से भी आपको कोई भी प्रश्न पूछा जाए उसमें आपको कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है। मेनली आप बस इनको ही फोकस करके जाएंगे तो आपका लगभग 70% काम हो जाएगा। और विस्तार से जानने के लिए आप गोविंद पांडे और सरस्वती पांडे की पुस्तक जरूर पढ़ लें। नेक्स्ट देखिए कि अलंकार जो निरूपक ग्रंथ हैं, एक चीज़ और है रस निरूपक ग्रंथों के मामले में, इसके अलावा वहाँ पर जब आप गोविंद पांडे की पुस्तक को देखेंगे भी तो जितने भी जिसमें रस पहले लगा है तो बाकी जो रचनाएं वो मैंने इसलिए यहाँ पर नहीं रच-, रखी हैं क्योंकि उसमें पहले से ही रस लिखा हुआ है, तो वो स्वतः ही मालूम हो जाता है कि वो रस निरूपक ग्रंथ हैं। ठीक है, अलंकार निरूपक ग्रंथ की अगर बात करें तो इसमें जसवंत सिंह का भाषा भूषण आएगा और मतीराम का ललित ललाम, और ये बहुत महत्वपूर्ण रचना है इनकी। आगे हम देखेंगे कि ये किसके लिए इन्होंने लिखी थी, आश्रयदाताओं के लिए के लिए ही इन्होंने अपनी जो रचनाएं हैं वो डेडिकेट की हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखिए अलंकार पंचाशिका, ये भी किसकी है, मतीराम की है। और भूषण का जो अलंकार ग्रंथ है देखिए ये शिवराज भूषण है, और पद्माकर का पद्माभरण, दूल्हा का कविकुल कंठाभरण। तो ये इनकी महत्वपूर्ण अलंकार निरूपक कृतियां हैं। आगे है देखिए इसके बाद काव्यांग विवेचन के आधार, आधार पर रचनाओं का जो वर्गीकरण तीसरा है वो है आपका छंद निरूपक ग्रंथ। तो मतलब जिसमें छंदों को विशेष महत्व दिया गया हो या छंदों का प्रतिपादन जिसमें किया गया हो। तो इसमें सबसे पहला है देखिए मतीराम का छंद सार, ठीक है, और उसके बाद भिखारी दास का छंदार्णव। तो देखिए यहाँ पर छंद लिखा हुआ है, यहाँ पर भी छंद लिखा हुआ है, तो इसमें हमें कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं होनी चाहिए, मेनली बहुत कम है इसीलिए मैंने आपको यहाँ पर रखे हैं। वृत्त विचार किसका है, ये सुखदेव मिश्र का है, जो भी महत्वपूर्ण है वो रख दिए हैं। और सर्वांग निरूपक मतलब सभी अंगों का जिसमें वर्णन देखने को मिलता है, तो चिंतामणि, तो इनकी कवि कुल कल्पतरु, कुलपति का रस रहस्य, और ये दो इतनी महत्वपूर्ण रचनाएं हैं कि आप हिंदी से रिलेटेड प्रश्न परीक्षा देंगे वहाँ पर आपको ये प्रश्न जरूर हो सकता है देखने को मिले। ये दो रचनाएं इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। देव के काव्य रसायन व शब्द रसायन और भिखारी दास का काव्य निर्णय। तो देखिए काव्य निर्णय, काव्य विवेक, यहाँ पर कंफ्यूज नहीं होना, आगे हम ये सारा डाउट आपको क्लियर करवा देंगे कि काव्य निर्णय किसकी और काव्य विवेक किसकी है।
आगे सोमनाथ का रस पीयूष निधि, तो ये क्या है, सर्वांग निरूपक ग्रंथ है। और प्रताप शाही का काव्य विलास। तो देखिए यहाँ पर बहुत सारे बच्चे क्या हो जाते हैं, कंफ्यूज हो जाते हैं, क्योंकि विलास वाले जितनी भी रचनाएं हैं, लगभग अधिकतर रचनाएं किसने लिखी हैं, वे लिखी हैं देव ने। तो यहाँ पर प्रताप शाही ने लिखा है काव्य विलास और जगत सिंह का साहित्य सुधा निधि इत्यादि। तो ये क्या है, ये आपके काव्यांग विवेचन के आधार पर अलग-अलग तरीके से वर्गीकरण था। यहाँ पर रेड से देखिए लिखा हुआ है कि अधिकांश जो भी सर्वांग निरूपक ग्रंथ हैं वो किससे हैं, मम्मट के काव्य प्रकाश तथा विश्वनाथ के साहित्य दर्पण पर आधारित हैं। तो देखिए ये चीज़ बहुत महत्वपूर्ण है कि जितने भी ये सर्वांग निरूपक ग्रंथ हैं वो किसके ग्रंथों पर आधारित हैं, जो आपके पाश्चात्य सॉरी दूसरे आपके जो संस्कृत विद्वान हैं उनकी रचनाओं का ही उसमें क्या है, एक तरीके से प्रभाव देखने को मिलता है हमें, जो भी आपके रीतिबद्ध कवि हुए हैं और जिन्होंने सर्वांग निरूपक ग्रंथ लिखे हैं। तो इसी के चलते इनको क्या कहा जाता है, लक्षण ग्रंथ कहा जाता है, क्योंकि इसमें संस्कृत कवियों की रचनाओं के कुछ एक लक्षण या जैसे आपका अलंकार हो गया, श्रृंगार हो गया, अन्य जो चीज़ें हो गई उसका इनमें लक्षण देखने को मिलता है इन रचनाओं में, इसलिए इनको लक्षण ग्रंथ कहा जाता है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ें हैं। तो ये तो हो गया इनका अलग-अलग तरीके से वर्गीकरण। अब हम देख लेते हैं सबसे पहले जो प्रमुख रीतिबद्ध कवि और उनका परिचय जान लेते हैं। यहाँ से थोड़ा सा हम इसको स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर देखिए जो पहला नाम आता है चिंतामणि त्रिपाठी, और यहीं से जो रामचंद्र शुक्ल मानते हैं इन्हीं को क्या है कि जो रीतिकाल का प्रवर्तन किन से माना जाता है, चिंतामणि त्रिपाठी से ही अखंड रूप से मानते हैं। और इनका जो जन्म है देखिए ये 1609 में, और इसके बाद जो इनका इनको सहोदर किसका माना जाता है देखिए मतिराम भूषण जटाशंकर। सहोदर का मतलब है भाई, एक ही उदर से जन्मे हुए, मतलब एक ही पेट से निकले हुए तो भाई हुए ना। तो इनको माना जाता है कि ये क्या थे, भाई भाई थे। हालांकि कुछ एक विद्वान ये कहते हैं कि ये अब सही नहीं है ये बात, लेकिन आचार्य रामचंद्र शुक्ल कहते हैं कि इतना बड़ी अगर कोई चीज़ है तो उसको ईजिली नहीं समझा जा सकता या उसको माना जा सकता, ठीक है। हालांकि जो आपके डॉक्टर नगेंद्र हैं वो ये कहते हैं कि ये बात अब सत्य साबित नहीं रही है, लेकिन फिर भी क्या माना जाता है कि ये इनके भाई हैं मतिराम भूषण और जटाशंकर के। तो ये तो हो गई बात इनके जो पारिवारिक जीवन की। अब हम बात करें कि रीतिकालीन जितने भी कवि थे लिखिए देखिए ये लगभग किसी न किसी आश्रयदाता के आश्रय में ज़रूर रहे हैं। तो इनके जो आश्रयदाता रहे हैं देखिए शाहजी भोंसले और शाहजहाँ के आश्रय में ये रहे। तो दो लोगों के आश्रय में रहे ये, शाहजी भोंसला और शाहजहाँ। तो हो सकता है इस तरीके से प्रश्न पूछा जाए कि चिंतामणि त्रिपाठी किसके आश्रय में रहे, ठीक है। तो ये चीज़ बहुत महत्वपूर्ण है।
और ये सिद्धांततः रसवादी आचार्य माने जाते हैं। देखिए, आपने यहाँ से इस तरीके से भी प्रश्न पूछे जा सकता है कि कौन सा रसवादी है, कौन सा ध्वनिवादी है, ठीक है। इस तरीके के प्रश्न बनने की संभावना बहुत ज़्यादा रहती है। तो आप जो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं इसको ज़रूर देख के जाइएगा और इनको अपने माइंड में बिठाइएगा, अपनी कॉपी में लिख दीजिएगा। अगर इनकी महत्वपूर्ण रचनाओं की बात करें देखिए तो शुक्ल मानते हैं इनकी पांच रचनाएं हैं। कौन कौन सी हैं देखिए, छंद विचार, काव्य विवेक, कविकुल कल्पतरु और काव्य प्रकाश, और उसके बाद रामायण। तो ये पांच मानते हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल। जबकि डॉक्टर नगेंद्र के अनुसार इनकी नौ रचनाएं हैं, लेकिन उपलब्ध वो भी कितनी मानते हैं, पांच मानते हैं, लेकिन वो इनसे थोड़ी सी उनको अलग मानते हैं। देखिए कौन, रसविलास, छंद विचार और उसके बाद श्रृंगार मंजरी, कविकुल कल्पतरु और कृष्ण चरित। तो ये कौन मानते हैं, ये डॉक्टर नगेंद्र मानते हैं। तो देखिए दो अलग अलग आलोचक, प्रमुख आलोचक हिंदी साहित्य के, उन्होंने इनकी थोड़ी सी अलग अलग रचनाएं बताई हुई हैं। अब जो सर्वमान्य है वो देख लेते हैं कि कौन कौन सी हैं चिंतामणि त्रिपाठी की रचनाएं। तो सर्वमान्य जो मत है देखिए, सबसे पहले तो है कि कविकुल कल्पतरु, ये तो कॉमन है, ये सबने बोला है कि ये इनकी रचना है। अगर इसके रचनाकाल की बात करें तो ये 1650 ईस्वी के आसपास की रचना मानी जाती है। इसमें आठ प्रकरण हैं और जिनमें काव्य के दस अंगों का विवेचन प्रस्तुत किया गया है। तो देखिए काव्यांग, तो इसीलिए इनको क्या माना जाता है कि ये सर्वांग निरूपक है, काव्य के दस अंगों को विवेचन इन्होंने एक ही रचना में कर डाला, ठीक है, कविकुल कल्पतरु में। और इस रचना में लक्षण प्राय दोहा और सोरठा छंद में है। तो देखिए ये जो छोटी सी चीज़ है इसको याद रखना बहुत ज़रूरी है। इस तरीके से प्रश्न बनने की संभावना रह सकती है कि कविकुल कल्पतरु में किस छंद का प्रयोग हुआ है, तो ये है दोहा और सोरठा छंद का। और उदाहरण कवित सवैया में है। तो मेनली एक चीज़ आपने देखा कि रीतिकालीन कवियों का जो पसंदीदा छंद माना जाता है वो कौन सा है, सवैया छंद है, ठीक है। तो और इनके उदाहरण किसमें दिखे, दिखेंगे आपको, कवित सवैयों में। लक्षण निरूपण मम्मट के काव्य प्रकाश से लिया गया है। तो देखिए कहाँ से लिया गया है, काव्य प्रकाश से। तो ये किसकी रचना है, ये है आपकी मम्मट की, ठीक है। तो यहाँ पर दोनों चीज़ें आपकी, जो आपका काव्यशास्त्र है, जो आपका हिंदी का रीतिकाल है, वो थोड़ा थोड़ा क्लियर हो रहा है कि किससे क्या क्या प्रभाव पड़ा है। तो रचनाएं तो आपको ऑब्वियस सी बात है याद हो ही जाएंगी। तो मम्मट का क्या है, काव्य प्रकाश है, ठीक है। इससे इन्होंने क्या लिया है, लक्षण निरूपण, ठीक है, जो रीति निरूपण एक तरीके से, वो कहाँ से लिया इन्होंने, वो लिया है आपका मम्मट से, ठीक है। नेक्स्ट इनकी जो महत्वपूर्ण रचना है देखिए ये है रसविलास। तो इसका विवेचन किसने किया है, ये डॉक्टर नगेंद्र ने माना है कि ये इनकी रचना है। तो इसमें भानुदत्त की रस मंजरी और रस तरंगिणी के अतिरिक्त धनंजय के दशरूपक तथा विश्वनाथ के साहित्य दर्पण का आश्रय लिया गया है। तो देखिए कितनी जगह से इसने इनको एक तरीके से आधार माना है इन इन रचनाओं को, और स्वाभाविक है कि जिन रचनाओं का हम आधार मानेंगे उनका कुछ ना कुछ पुट, उनका कुछ ना कुछ लक्षण हमें ज़रूर उस रचना में देखने को मिलेंगे। इसीलिए ये क्या है, लक्षण ग्रंथ है, और ये क्या है आपके रीति ग्रंथ हैं, ठीक है। छंद विचारों की अगर हम बात करें, देखिए छंद विचार जो इनकी अगली रचना है, है ना, तो ये क्या है, प्राकृत पैंगलम के आधार पर छंद शास्त्र के सामान्य नियमों का उल्लेख है छंद विचार में।
नेक्स्ट जो इनकी महत्वपूर्ण रचनाएं देखी वो है श्रृंगार मंजरी। तो श्रृंगार मंजरी सोलह सौ तिरपन के आसपास इसका रचनाकाल है और नायिका भेद का सुंदर और विशद ग्रंथ इसको माना जाता है। तो इस तरीके से प्रश्न बनने की संभावना रह सकती है कि नायिका भेद का सुंदर और विशद ग्रंथ किसका, सॉरी चिंतामणि का किस ग्रंथ को माना जाता है। तो ये है आपका श्रृंगार मंजरी। तो श्रृंगार से याद रखना कि जो नायिका है वो क्या होती है, श्रृंगार करती है, तो इसीलिए वो श्रृंगार भेद से। फिर भानुदत्त कृत रस मंजरी पर ये आधारित रचना है। तो ये फिलहाल हम आज यहीं तक करेंगे क्योंकि हमारा जो लेक्चर है वो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। आगे वाले लेक्चर में हम रीतिबद्ध जो अन्य कवि हैं उनको कंप्लीट जानेंगे, उनके बारे में, उनके उनसे संबंधित जो महत्वपूर्ण तथ्य हैं उनके बारे में जानेंगे। फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।